हेलो दोस्तों, Pardesi flight YouTube channel पर आप सभी का welcome है। दोस्तों अभी कुछ देर पहले भारत की DGCA की तरफ से, यानी जो सिविल एविएशन अथॉरिटी है उसकी तरफ से एक सर्कुलर जारी किया गया है, जिसमें बताया गया है कि नॉर्मल कमर्शियल फ्लाइटों पर जो रोक लगी हुई है, जो प्रतिबंध लगा हुआ है, जो सस्पेंशन है, वो अब बढ़ा दिया गया है, इकतीस अक्टूबर तक कर दिया गया है। यानी कि इस सर्कुलर में नया कुछ भी नहीं है, ये पुराना सर्कुलर ही हर महीने की आखिरी तारीख में मॉडिफाई होता रहता है। ये प्रतिबंध जब लॉकडाउन लगा था, कोरोना की पहली लहर चल रही थी, यानी कोरोना आया हुआ था जिसका अवतार नया नया हुआ था, उसके बाद जो लॉकडाउन लगा था, जो फ्लाइटों पर पाबंदी लगी, जो नॉर्मल फ्लाइटें बंद हुई, उसके बाद से इस सर्कुलर को हर महीने के आखिरी तारीख में मॉडिफाइड कर दिया जाता है और महीने अगले महीने की आखिरी तारीख तक नॉर्मल कमर्शियल फ्लाइटों पर रोक को बढ़ा दिया जाता है। बहरहाल इसमें आपको घबराने की, परेशान होने की या टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। जो वंदे भारत मिशन के तहत फ्लाइटें चल रही हैं, इसके अलावा एयर बबल एग्रीमेंट के तहत जो फ्लाइटें चल रही हैं और जो स्पेशल अप्रूवल के तहत जो भारत सरकार जिनको अप्रूवल दिया हुआ है, जिनको परमिशन दी हुई है, वो फ्लाइटें जो चल रही हैं वो फ्लाइटें चलती रहेंगी। यानी जिस तरीके से आप यात्रा कर रहे हैं आने वाले दिनों में ऐसे ही यात्रा करते रहेंगे। लेकिन इस बार ये उम्मीद थी कि जब अगले कुछ दिनों के बाद भारत सरकार टूरिस्ट वीज़ा रिज्यूम करने जा रही है, टूरिस्ट वीज़ा शुरू करने जा रही है, तो ये उम्मीद की जा रही थी कि नॉर्मल फ्लाइटों पर जो सस्पेंशन है उसको हटा लिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया दुर्भाग्यवश। अब इसका असर आपके ऊपर क्या होगा? ये जो नॉर्मल कमर्शियल फ्लाइटों पर हर महीने पाबंदी आगे बढ़ जाती है, इसका असर आप पर क्या होता है, ये जानना दोस्तों बहुत ही अहम है। इसका असर आप पर यह होता है कि जिस तरीके से आप अभी विदेश यात्रा के लिए मोटी रकम खर्च कर रहे हैं, क्योंकि फ्लाइटें हंड्रेड परसेंट क्षमता के साथ में ऑपरेट नहीं हो रही हैं, कम संख्या में फ्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं प्रतिबंध की वजह से, ये ऐसे ही चलती रहेंगी। यानी जब फ्लाइटें कम रहेंगी, आपके पास ऑप्शन कम रहेगा, तो फ्लाइट के टिकट भी बहुत महंगे रहेंगे। जैसे अगर आपको अभी आ, ओमान जाना है या बहरीन जाना है या इसके अलावा कुवैत जाना है या और किसी देश जाना है, तो फ्लाइटें कम संख्या में ऑपरेट होती हैं, जिसकी वजह से आप मोटी रकम खर्च करते हैं जाने के लिए। लेकिन जब ये प्रतिबंध अगर हट जाता तो बहुत बड़ी संख्या में फ्लाइटें ऑपरेट होती और आप कम पैसे में ट्रेवल करते हैं। तो बहरहाल ऐसा नहीं हो पाया दुर्भाग्यवश, और फ्लाइट पर जो पाबंदी है उसको इकतीस अक्टूबर तक बढ़ा दिया गया, लगा नहीं दिया गया, बढ़ा दिया गया, क्योंकि ये लग तो पिछले डेढ़ साल से ही रहा है, तो इसको बढ़ा दिया गया है आप कह सकते हैं। बहरहाल जिन लोगों के आने वाले दिनों में टिकट है या आने वाले दिनों में जो यात्रा करेंगे, चाहे कुवैत जाएं चाहे सऊदी अरब जाएं, क्योंकि सऊदी अरब अभी डायरेक्ट आप ट्रेवल नहीं कर सकते हो अगर आपने India में वैक्सीन लगवाया हुआ है, अगर आप वाया होकर ही ट्रेवल कर सकते हो। जो लोग दुबई जाएंगे या कतर जाएंगे या इसके अलावा और किसी देश में जाएंगे जहां के लिए उन्होंने टिकट करा रखी है या आने वाले दिनों में टिकट बुक करेंगे, तो उनको अभी इससे परेशान होने की जरूरत नहीं है इस सर्कुलर से, क्योंकि इस सर्कुलर में नया कुछ भी नहीं है। जो फ्लाइटें पहले ऑपरेट हो रही हैं वो ऑपरेट होती रहेंगी। बस नॉर्मल कमर्शियल फ्लाइटें मैंने आपको समझा दिया है कि जब नॉर्मल कमर्शियल फ्लाइटों पर पाबंदी हट जाती तो बड़ी संख्या में फ्लाइटों के ऑप्शन अवेलेबल हो जाते और आप सस्ते टिकट में यात्रा करते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। यह सर्कुलर जारी करके बता दिया गया है कि अभी नॉर्मल कमर्शियल फ्लाइटों पर भारत सरकार प्रतिबंध आगे जारी रखेगी। तो बहरहाल दोस्तों ये DGCA के सर्कुलर को लेकर अपडेट था जो मैंने आपको बता दिया है।
आप घबराएंगे कतई नहीं इस सर्कुलर को देखकर, या और किसी चैनल पे आप जब खबर देखेंगे जिसमें बताया जाए कि पर पाबंदी लग गई है, आप अचानक से हेडिंग देखें कि इकतीस अक्टूबर तक सभी फ्लाइट भारत सरकार ने बंद कर दिया है, तो इससे आप घबराइएगा नहीं दोस्तों। बहरहाल आगे कोई अपडेट होगी खास तौर पर इंडिया सऊदी अरब फ्लाइट को लेकर उन लोगों के लिए जो लोग India में वैक्सीन की दोनों डोज लगवा चुके हैं, डायरेक्ट उनके लिए कब परमिशन होगी इसके बारे में दोस्तों कोई अपडेट होगी तो वो मैं आप तक पहुंचाऊंगा। इसके लिए आप Pardesi flight YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।